नमस्कार दोस्तों, welcome to Kairos UPSC right time at the right moment. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के हमारे UPSC के डेली mcqs की। सबसे पहला mcq आपके सामने है, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। देखिए यहाँ पे तीन सेंटेंस दिए हैं, उनमें से आपको बताना है how many sentences are correct. पहला, seaweeds are type of marine algae often found in coastal waters. तो ये बात कैसी है? ये बात सही है कि जो सी वीड्स होती है यह एक टाइप्स की क्या होती है, एल्गी होती है, ठीक है, और यह आपके कहाँ मिल जाती है, कोस्टल वाटर्स में मिलती है। दूसरा, seaweed species such as kelps provide essential nursery habitat for fisheries and other marine species. तो ये बात भी सही है कि जो केल्प्स टाइप की जो प्रोवाइड होती है, मतलब ऐसी जो स्पीसीज होती है, यह आपको क्या करती है, यह आप फिशरीज को एक नर्सरी हैबिटेट और मरीन स्पीसीज को बहुत सारे क्या प्रोवाइड करती है, हैबिटेट प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो दूसरा सेंटेंस भी यहाँ पे सही है। तीसरा, Sagar Parikrama Yatra aims to raise awareness about sustainable marine resources use and promote scheme for coastal communities. देखिए यह पूरे mcq पूछने का मतलब ही यही था, हमारा कंटेक्स्ट ही यही था कि अभी सागर परिक्रमा यात्रा की शुरुआत हो चुकी है, ठीक है, और उसी के रिगार्डिंग हमें क्या करना है, अवेयर करना है, लोगों में जागृति लानी है कि भैया यह जो कोस्टल कम्युनिटीज़ होती है उनके रिगार्डिंग सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में हमें बताना है, ठीक है, उनके रिगार्डिंग हमें सस्टेनेबल मरीन रिसोर्सेज के बारे में बताना है जिसमें सी वीड्स एक शामिल किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे तीसरा सेंटेंस भी सही है। हमें पूछा है हाउ मेनी आर करेक्ट, तो भैया option C all three are correct, ठीक है। देखिए क्या हुआ है, जो हमारे मिनिस्टर है परसोत्तम रूपाला जी, उन्होंने अभी लेड किया है फेज 8 किसका, सागर परिक्रमा का, और यह कहाँ से किया हुआ है, सीवीड पार्क एट वलमपुर, यानी कि रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु, ठीक है। तमिलनाडु से उन्होंने यह शुरुआत किया हुआ है हमारे 8 नंबर के फेज की सागर परिक्रमा यात्रा की, ठीक है। अब सीवीड क्या है, तो सर जी एक मरीन एल्गी है जो कि न्यूट्रिशन में काफ़ी रिच होता है, ठीक है। उसकी एक स्पीसीज है जिसका नाम होता है केल्प्स, और यह बहुत सारे हमें फायदे पहुंचाती है, ठीक है। और एक और चीज़ आपको पता होगी कि अगर यह जो स्पीसीज है यह ना हो तो क्या होता है, यह हमारा कार्बन कैप्चरिंग के प्रोसेस में काफ़ी महत्वपूर्ण रोल निभाती है। अगर वो ना हा, ना हो तो क्या होगा, यह होगा कि हमारे पृथ्वी का जो भी कार्बन और ऑक्सीजन साइकिल है उसमें थोड़ी सी गड़बड़ आएगी। ठीक है, चलिए थोड़ा बहुत जान लेते हैं सागर परिक्रमा यात्रा के बारे में। तो सागर परिक्रमा यात्रा जो है यह क्या किया जाता है, देखिए यह हमारी समझ लीजिए हमारा देश है और यह पूरा हुआ है अर्थ। तो सागर परिक्रमा यात्रा में हम क्या करते हैं, हम करते हैं एक साइड से शुरुआत और पूरा अर्थ घूम के वापस आते रहते हैं। ठीक है, और इसमें हम क्या करते हैं, फिशर्स फोक, फिश फार्मर्स और अदर स्टेक होल्डर के लिए एक कोस्टल बेल्ट के लिए हम क्या करते हैं, सॉलिडारिटी प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, उनके रिगार्डिंग चैलेंजेस और प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए अवेयरनेस भी देते हैं। चलिए next MCQ, which of the following statement is correct regarding Arogya Maitri cube. देखिए अभी क्या हुआ है, आरोग्य मैत्री क्यूब काफ़ी चर्चा में था, तो यही उसका कंटेक्स्ट है जो इसका आंसर है। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं क्या पूछा है। पहला, a single non lapsable reserve fund for health from the proceeds of health and education cess. ठीक है, मतलब कि ऐसा कोई रिजर्व फंड है। दूसरा, augmenting facilities for quality medical education in underserved state, मतलब कि यह एक कोई फैसिलिटीज है। तीसरा, world first portable disaster hospital, क्या दुनिया का पहला डिजास्टर हॉस्पिटल है। और option D none of the above. तो क्या आएगा आंसर? आंसर आएगा ऑप्शन सी, बिल्कुल सही। यह दुनिया का पहला पोर्टेबल डिजास्टर हॉस्पिटल है। और गर्व की बात, प्राउड की बात यह है कि यह किन्होंने डेवलप किया है? इंडिया ने। क्या है? दुनिया का पहला पोर्टेबल डिजास्टर हॉस्पिटल, जो कि आरोग्य मैत्री क्यूब के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इनमें टोटल 72 क्यूब्स होते हैं, जो कि कोई भी डिजास्टर वाली जगह पे जाके उसको फटाफट से हम क्या कर सकते हैं, असेंबल कर सकते हैं। ठीक है, और यह सपोर्ट कर सकता है 200 सर्वाइवर्स को विद इन 48 आवर्स के लिए। ठीक है, और यह बनाया हुआ है कैसा, स्वदेशी बनाया हुआ है। ठीक है, और ये हॉस्पिटल जो है, इस हॉस्पिटल में हमें बहुत सारे इक्विपमेंट मिल जाएंगे, जैसे कि operation theatre, mini ICU, ventilator, blood test equipment, x-ray machine, etcetera etcetera. ठीक है, इसको याद रखिएगा, बनाया हुआ है प्रोजेक्ट भीष्म के तहत। और इस प्रोजेक्ट भीष्म का नाम क्या है, तो Bharat health initiative for Sahyogita and Maitri. ठीक है, आपको पूछा जा सकता है कि भैया आरोग्य मैत्री क्यूब कौन से प्रोजेक्ट के अंतर्गत है, project Ganga, project Arjun, project Bhishma, project Krishna. तो क्या आएगा आंसर? आंसर आएगा project Bhishma. Next, consider the following statement about election commission EC. देखिए आपको एग्जाम में शायद फुल फॉर्म ना भी दे तो भी आपको पता चल जाना चाहिए कि भैया जो नीचे तीन सेंटेंस दिए हैं उसी हिसाब से यहाँ पे इसका फुल फॉर्म क्या होगा, इलेक्शन कमीशन होगा। ठीक है, चलिए पहला, recognition of political parties and allotment of symbols, ये काम कौन करता है? ये काम इलेक्शन कमीशन करता है। तो पहला बात सही है।
दूसरा, it act as a court for settling dispute related to granting of recognition and political parties and allotment of election symbols to them. देखिए, अगर कोई दो पार्टी के बीच में झगड़ा होता है तो इलेक्शन कमीशन उनमें क्या करता है, उनमें करता है सुलह, उनमें करता है पार्टी को अलग-अलग करने के लिए ऑफिशियल जो प्रोसीजर है वो भी वह आगे बढ़ाता है, और जो सिंबल रहता है उस सिंबल को भी यह एलोकेट करता है। ठीक है, हमें बहुत सारी पार्टीज के बारे में अभी रिसेंटली देखने को मिला, जैसे कि ए आई ए डी एम के उनके रिगार्डिंग हमें देखने को मिला, साथ साथ हमें देखने को मिला शिवसेना के रिगार्डिंग। ठीक है, पिछली बार हमें साइकिल के रिगार्डिंग यानी कि समाजवादी पार्टी के रिगार्डिंग भी देखने को मिला था, टीएमसी में भी हमें बहुत कुछ देखने को मिला था। तो दूसरा सेंटेंस सही है। तीसरा, it defines a model code of conduct for political parties and candidates. ठीक है, जो हमारा मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है उसको इम्प्लीमेंट करवाने की जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की होती है। तो यहाँ पे तीसरा सेंटेंस भी सही है। चलिए, क्या पूछा है हमें, हमें पूछा है how many sentences are correct. तो क्या आएगा आंसर, आप सबको पता है option C, all three are correct. ठीक है, देखिए न्यूज़ में क्या था कि अभी एक बिल आया हुआ है जो कि इलेक्शन कमीशन की जो पावर्स है, जो स्टेटस है, उसको कैबिनेट सेक्रेटरी से की ओर लेके जा रहा है, जो कि पहले क्या था, सुप्रीम कोर्ट के जज के इक्विवेलेंट था। ठीक है, तो उसी के रिगार्डिंग हमें याद पता होना चाहिए पावर्स और फंक्शंस किन के, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के। ठीक है, तो वीडियो को कीजिए पॉज और पढ़ के आग में बाद में देखते हैं प्ले करके आगे वाला सेक्शन। चलिए नेक्स्ट mcq पूछ रहा है, consider the following statement about NCLAT। चलिए एनसीएलएटी के बारे में बताना है। पहला, it is a constitutional body. अच्छा, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, कौन से आर्टिकल के तहत बताइए। दूसरा, it is set up under the companies act. Yes, यह स्टैट्यूटरी बॉडी है क्योंकि इसको बनाया हुआ है एक्ट के तहत, तो पहला गलत है, दूसरा सही है। तीसरा, it hears appeals against the order of Competition Commission of India, CCI and IBC. जी हाँ, यह क्या करता है, यह सीसीआई के अगेंस्ट वाला जो ऑर्डर्स होता है उसको देखता है। ठीक है, तो दूसरा तीसरा सेंटेंस सही है। हमें पूछा है how many sentences are correct, तो भैया क्या आएगा, option B, two only is the answer. ठीक है, चलिए क्या हुआ है, तो अभी जी और सोनी का मर्जर के बारे में कुछ बात चल रही है। यह हमारे लिए इतना इम्पोर्टेंट अभी नहीं है, अगर बहुत ज़्यादा इसका लफड़ा हो जाएगा तभी हमारे लिए ऐसे छोटे-छोटे कंटेक्स्ट यानी कि जो बोला जाता है बिजनेस जीके होता है, यह इम्पोर्टेंट हो जाएगा। ठीक है, लेकिन हमारे लिए national company law appellate tribunal यानी कि एनसीएलएटी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसको एस्टेब्लिश किया था फर्स्ट जून 2016 कंपनीज एक्ट 2013 के अंतर्गत, और यह है क्वासी जुडिशियल बॉडीज। ठीक है, उनके कामकाज यहाँ पे लिखा है, आप करिए वीडियो को पॉज और पढ़ने के बाद करते हैं प्ले। ठीक है, चलिए नेक्स्ट mcq पूछ रहा है consider the following statement about IRNSS। चलिए IRNSS के बारे में तीन सेंटेंस दिए हैं, बताइए। पहला, it has three satellite in geostationary and four satellite in the geosynchronous orbit. देखिए क्या होता है कि जो आपका ये अर्थ है, मान लीजिए यह अर्थ है और यहाँ पे है आया आपका विषुववृत्त यानी कि हमारी सेंट्रल लाइन, ठीक है, और इसी के हाइट में हम अगर देखने जाए तो हमें देखना है क्या, हमें अपने इंडिया को देखना है, लेकिन यह पृथ्वी तो रोटेट हो रही है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें करना पड़ेगा हमारे सैटेलाइट को भी रोटेट। ठीक है, और उसके लिए हमारे पास तीन स्पेस है, एक है लोअर अर्थ ऑर्बिट, एक है मिडल अर्थ ऑर्बिट और एक है हमारी हायर वाली, अपर वाली अर्थ ऑर्बिट। ठीक है, तो जो लोअर वाली है यह बहुत स्पीड से भागेंगे, जो मिडल है यह मीडियम में भागेंगे, और जो बहुत हाइट पे आया हुआ है और यह भागेंगे, मतलब रनिंग करेंगे कितनी स्पीड से, हमारे अर्थ की स्पीड से। तो यह कंपैरिजन में देखने जाए तो अर्थ के ऊपर ही ऐसे टंगे हुए रहेंगे। ठीक है, तो ऐसे हमारे पास तीन सैटेलाइट चाहिए जो कि कौन सा कहा जाता है, इनको कहा जाता है जियो स्टेशनरी सैटेलाइट। और हमें चाहिए चार और सैटेलाइट, जिसके लिए यह चाहिए हमारे जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में। ठीक है, क्योंकि यह जो है यह ऐसे घूमेंगे और यह जो है यह हमारे ऐसे घूमेंगे। ठीक है, हाँ, तो यह जो हमारा IRNSS है, ये इसमें सात सैटेलाइट ऐसे लगे हुए हैं, ये पहला सेंटेंस सही है। दूसरा, it covers entire India and about 2500 square kilometre beyond its border. नहीं भैया, 2500 स्क्वायर किलोमीटर हम नहीं देखेंगे, हम देखने वाले हैं कितने, सिर्फ 1500 स्क्वायर किलोमीटर। तो दूसरा सेंटेंस गलत हो गया। तीसरा, India will have its own global satellite navigation system by 2025। नहीं, हमारा ऐसा कोई भी प्लान नहीं है, क्योंकि अगर हमें ग्लोबल करना है तो हमें चाहिए मिनिमम 24 सैटेलाइट। देखिए क्या हुआ है कि पूरी अर्थ को अगर आप भेज दीजिए तो आपको ऐसे चार पट्टे में भेजना पड़ेगा। कितने? चार पट्टे में। या फिर एक काम कीजिए, आप उसको छः पट्टे बोलिए, क्योंकि हर एक पट्टे में आपको चाहिए चार सैटेलाइट, तो टोटल मिला के कितना हो जाएंगे, 24 हो जाएंगे। ठीक है, 6 ऑर्बिट चाहिए आपको और हर ऑर्बिट में 4 सैटेलाइट चाहिए।
तो कुल मिला के 24 सैटेलाइट मिनिमम आपको चाहिए किसके लिए, ग्लोबल सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम बनाने के लिए, जिसका भारत का अभी कोई भी प्लान नहीं है। तो यहाँ पे तीसरा सेंटेंस भी गलत है। चलिए हमें क्या पूछा है, कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है, तो भैया हाउ मेनी है, ओनली वन, सिर्फ एक ही सेंटेंस है जो कि हमारा सही है। ठीक है, अभी क्या हुआ है, तो अभी क्या हुआ है, हमारे नाविक जो हमारा I R N S S है उसका नाम दिया हुआ है नाविक, फुल फॉर्म होता है नेविगेशन विथ इंडियन कॉन्स्टलेशन। और ऑल फाइव जी फ़ोन को हमने कंपलसरी किया हुआ है जनवरी 1 2025 से आपको क्या करना है, इस्तेमाल करना है नाविक को। ठीक है, बाकी की सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको दिया हुआ है जो हमने बताया हुआ है। आपको करना है वीडियो को पॉज और पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन देखना है। देखिए ये हो गया जियो सिंक्रोनस, सॉरी जियो स्टेशनरी, और यह जो ऑरेंज वाला दिख रहा है यह हो गया आपका जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट। ठीक है, तो यह सारी चीज़ देखने के बाद वीडियो को आगे पॉज करना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट mcq पूछ रहा है, consider the following statement with respect to Beijing convention on the judicial sale of ship. चलिए भैया, जुडिशियल सेल ऑफ शिप के रिगार्डिंग बीजिंग कन्वेंशन के बारे में आपको तीन सेंटेंस दिए हैं। चलिए पहला, UN convention on international effects of judicial sale of ship is known as the Beijing convention. याद रखिएगा ये बात बिल्कुल सही है कि जो यूएन कन्वेंशन है international effects of judicial sale of ships का, जिसको कहा जाता है बीजिंग कन्वेंशन, ये बात सही है। दूसरा, the convention is developed by the United Nations Commission on International Trade and Law, यानी कि U N C I T R A L. तो यह बात भी कैसी है, सही है। अब इसी के साथ साथ यूएन को बताना चाहिए कि भैया आप यूएन क्लोज को क्यों नहीं मानते। ठीक है, हम जो 9 डैश लाइन के ऊपर हमने जो डिसीजन दिया हुआ है उसको आपको मानना पड़ेगा, लेकिन यह क्या कहा जाता है, चाइना का दोगलापन। ठीक है, तो दूसरा सेंटेंस तो यहाँ पे सही है। तीसरा, इंडिया इज सिग्नेटरी, नहीं भैया ऐसी कोई न्यूज़ में हम इंडिया सिग्नेटरी नहीं है। तो क्या पूछा है हमें, हमें पूछा है करेक्ट, करेक्ट कितने हैं, दो सेंटेंस करेक्ट है। ठीक है, तो ऑप्शन बी जो है यह हमारा राइट आंसर होगा। देखिए क्या हुआ है, अभी 15 कंट्री ने ज्वाइन किया हुआ है UN convention on international effects of judicial sale, यानी कि कौन सा वाला, बीजिंग डिक्लेरेशन, यानी कि बीजिंग कन्वेंशन। ठीक है, और इन 15 कंट्रीज में कौन-कौन शामिल है, तो चाइना है, अल सल्वाडोर है, किरिबास है, लिबर लाइब्रेरिया है, सऊदी अरेबिया है, Senegal, Sierra Leone, Singapore, Switzerland और सीरियन अरब रिपब्लिकन आते हैं। लेकिन मोस्ट इम्पोर्टेंट इंडिया ने इसको साइन नहीं किया हुआ है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं अगला question. Recently Rafflesia seen is new. चलिए बताइए क्या है यह राफेलेशिया? क्या कोई वायरस है, बैक्टीरिया है, फ्लावरिंग प्लांट है या फिर कोई नए प्रकार की वैक्सीन है? तो इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन सी, क्योंकि जो राफेलेशिया है यह एक टाइप का फ्लावरिंग प्लांट है। ठीक है, लेकिन यह फ्लावरिंग प्लांट है वो काफ़ी डेडलीस्ट हम कहा जा सकता है, क्योंकि यह क्या करता है, ये जीनस है पैरासाइट फ्लावरिंग प्लांट्स का और यह नेटिव है साउथ ईस्ट एशिया का। ठीक है, और इसको कई बार कॉप्स ऑफ फ्लावर्स भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे क्या आता है, यहाँ पे यह ट्रैप किया जाता है। ठीक है, तो आप ऐसे देख सकते हो घने जंगल में यह इसी प्रकार से एक ट्रैप की जैसा लगा हुआ प्लांट है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट mcq पूछ रहा है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। चलिए तीन सेंटेंस दिए हैं, उनमें से आपको बताना है how many sentences are correct. पहला, sand is categorise as a major mineral. क्या सही बात है? नहीं भैया, सैंड को कैसा है हमारा माइनर है। क्यों सर जी? देखिए माइनर इसीलिए है क्योंकि जो आपकी स्टेट गवर्नमेंट है उनको इंडिपेंडेंट किया हुआ है कि भाई आप अपने जो माइनर मिनरल्स है उसके रिगार्डिंग डिसीजन लेने में इंडिपेंडेंट है। ठीक है, तो जैसे कि गुजरात में आपका अगर सैंड माइनिंग करना है तो काफ़ी स्ट्रिक्ट है, और अगर आपको महाराष्ट्र में करना है तो काफ़ी कैसा है, इजी है। ठीक है, तो यह depends on state to state आता है। ठीक है, चलिए, तो पहला सेंटेंस तो हमारा कैसा हो गया, गलत हो गया। दूसरा, the ministry of ENVIRONMENT forest and climate change has issue guideline to promote environmentally friendly and sand mining practice. हाँ बिल्कुल सही है, क्योंकि जितना ज़्यादा सैंड माइनिंग करेंगे उतना हमारे रिवर बेड को नुकसान पहुंचता है। तो उसी के लिए एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रैक्टिस की बात करते हैं, जो कि सेंटेंस सही है। तीसरा, Marine Sand Watch is a global data platform which is part of UN Environment Program that tracks and monitors dredging activities of sand, clay, silt, gravel and rock in the world marine environment. मतलब कि भैया बता रहा है कि मरीन सैंड वॉच नाम के जो ग्लोबल प्लेटफॉर्म है यह सारी चीज़ों पे देख रेख रखता है, तो हो सकता है इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो दूसरा तीसरा सेंटेंस सही है, पहला सेंटेंस गलत है, तो हमें मिल जाएगा हमारा आंसर ऑप्शन बी ओनली 2। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, ये थे हमारे करंट वाले mcq. अब हम चलते हैं हमारे स्टेटिक वाले mcq, जिनमें अभी कुछ ही क्वेश्चन बाकी है 2018 के। ठीक है, चलिए पहला, consider the following statement. Aadhaar card can be used as a proof of citizenship और डोमिसाइल। भैया कितनी बार बताया कि सिटीजनशिप के लिए यह नहीं है। ठीक है, पहला सेंटेंस गलत। दूसरा, once issued Aadhaar number can not be deactivated, can not be deactivated और omitted by the issuing authority. मतलब कि एक बार आधार कार्ड इश्यू हो गया तो उसको बंद नहीं कर सकते, उसको डीएक्टिवेट नहीं कर सकते। ऐसा कौन सा कार्ड है बनाओ कि जिसमें गवर्नमेंट ने एक बार दे दिया सो दे दिया, अब नहीं वो डीएक्टिवेट कर सकते। ऐसा मुझे तो कोई याद नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे दूसरा सेंटेंस भी गलत है। चलिए क्या पूछा है, करेक्ट पूछा है, तो क्या आएगा, option D, neither one nor two are correct. Next, with reference to the election of the president of India. चलिए प्रेसिडेंट का चुनाव करवाते हैं। पहला, the value of the vote of each MLA varies from state to state. ये बात सही है, क्योंकि हमें क्या करना है, हमें एक एमएलए के वोट का अगर पावर निकालना है तो हम क्या करेंगे, स्टेट की पॉपुलेशन डालेंगे एक साइड पे और नीचे डालेंगे उस स्टेट के नंबर ऑफ एमएलए और इसको मल्टीप्लाई करेंगे वन अपॉन वन थाउजेंड से। ठीक है, और जो यहाँ पे आएगा उसी को क्या कहा जाता है, एक एमएलए का वोट का पावर। ठीक है, तो पहला सेंटेंस कैसा है, सही है, क्योंकि हर एक स्टेट की स्टेट पॉपुलेशन डिफरेंट होती है और हर एक स्टेट में एमएलए जो होते हैं यह भी नंबर वाइज अलग-अलग होते हैं। ठीक है, दूसरा, the value of vote of MPs of the Lok Sabha is more than the value of vote of MPs of the Rajya Sabha. देखिए ये बात गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि हम अगर एक एमपी का वोट निकालने जाते हैं उसके लिए क्या करते हैं, हम हमारे जो भी नंबर ऑफ एमएलए हैं उन सारे के जो वोट है उनको प्लस करते हैं और नीचे राज्यसभा और लोकसभा के जो भी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है उनका सम करके उसको यहाँ पे क्या करते हैं, यह क्या बोला जाता है, हम करते हैं उनको इस सूत्र में डाल के, इस फॉर्मूला लगा के हम एक एमपी का क्या बना देते हैं, पावर निकाल लेते हैं। तो यह एमपी चाहे लोकसभा का हो या राज्यसभा का हो, दोनों का पावर कैसा आता है, सेम आता है। ठीक है, तो भैया हमें पूछा है correct sentence, option A one only is the right answer. Next, consider the following statement. दो सेंटेंस दिए हैं। No criminal proceedings will be instituted, uh, instituted या फिर initiated against the governor of state or any court during his term. भैया क्रिमिनल कोई प्रोसीडिंग नहीं कर सकते, ये बात सही है। तो याद रखिएगा, आपके जो भी रिश्तेदार हैं उनके साथ बचते रहिएगा। अगर वह कल गवर्नर बन गया तो आपको गोली मार सकता है, लेकिन ऐसे टाइम पे यहाँ पे कोई कुछ नहीं कर सकता क्योंकि उसको क्या दिया हुआ है, पूरी की पूरी इम्यूनिटी दिया हुआ है। दूसरा, the emoluments and allowances of the governor of state should not be diminished during his term of office. सही बात है भैया, एक बार नौकरी पे रखने के बाद उसका पगार कम नहीं कर सकते, ठीक है। तो दूसरा सेंटेंस सही है। चलिए, तो क्या पूछा है, करेक्ट वाला पूछा है, और क्या आएगा आंसर? आंसर आएगा option C, both 1 and 2 are correct. चलिए लास्ट mcq देख लेते हैं। If the president of India exercises power as provided under the article 356, the constitution is respect to a particular state, then. चलिए भैया, आपके स्टेट की जो इमरजेंसी है उसके रिगार्डिंग हमें यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है आर्टिकल 356। पहला, the assembly of the state is automatically dissolve. नहीं भैया, डिसॉल्व नहीं होती। दूसरा, the power of legislative assembly of state should be exercisable by और under the authority of the parliament. हाँ, ये बात सही है कि आपके स्टेट की जो भी लेजिस्लेटिव असेंबली है उसके पावर कौन ले लेता है, पार्लियामेंट ले लेता है। यह अभी कानून नहीं बनाएगा, कानून कौन बनाएगा, पार्लियामेंट बनाएंगे। तो दूसरा सेंटेंस सही है। तीसरा, आर्टिकल 19 is suspended in the state. देखिए 356 के साथ आर्टिकल 19 को कोई लेना देना नहीं है। लास्ट वाला option, the president can make law relating to the state. देखिए प्रेसिडेंट ऐसा नहीं बना सकते, ठीक है। लॉ कौन बना सकता है, लॉ बना सकता है पार्लियामेंट। तो यहाँ पे डी गया, ए कटा और सी भी कटा है, क्योंकि सही आंसर सिर्फ बी ही है, ठीक है। चलिए, तो ये थे हमारे आज के mcq। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमारे एफर्ट सभी लोगों तक पहुंचाने में हेल्प करें, ठीक है। धन्यवाद, थैंक यू।